नमस्कार साथियों, मैं प्रशांत और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल HOTSPOTLEARNING पर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग microcontroller and embedded system का MCQ Part-3 देखेंगे। इससे पहले हम लोग microcontroller and embedded system के पार्ट 2 इसी चैनल पे microcontroller and embedded system के प्लेलिस्ट में अपलोड कर चुके हैं। अगर आप सभी ने उन वीडियो को नहीं देखें तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप वो सारे वीडियो देख सकते हैं। तो प्लीज़ उस सभी सारे वीडियो जरूर देखें, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें डिस्कस किए गए हैं। लगभग दो वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं, तीसरा वीडियो इसमें, ये तीसरा वीडियो है आज का, ठीक। तो उन वीडियो को जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से एक निवेदन करना चाहेंगे कि वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे कि हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त हमसे जुड़ सकें, ठीक। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, Which of the following is default value of stack once after the system undergoes the reset condition, यानी कि सिस्टम के रीसेट होने के बाद एक बार स्टैक का डिफ़ॉल्ट निम्न में से कौन सा होता है। तो इसके ऑप्शन दो दिए गए हैं। पहला ऑप्शन दिया जीरो जीरो एट एच, दूसरा ऑप्शन दिया है zero eight zero nine H, तीसरा ऑप्शन है जीरो जीरो एच और चौथा ऑप्शन है zero seven. Question number first इसका जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर डी हो जाएगा zero zero seven H. Zero seven H जो हमारा वो क्या है, हमारा हेक्साडेसिमल है, इसका जो मापांक है एच वो हेक्साडेसिमल को रिप्रेजेंट करता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है उसका राइट आंसर होगा आंसर नंबर डी होगा जीरो एच, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं question number two. Question number two क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है which of the following is the bit addressing range of addressable individual bit over the on chip RAM, यानी कि ऑन चिप रैम पर एड्रेसेबल व्यक्तिगत बिट की एड्रेसिंग रेंज निम्न में से कौन सी है। तो पहला ऑप्शन इसका दिया है जीरो जीरो एच से लेके सेवन एफ एच, दूसरा ऑप्शन दिया है zero one H to seven F H और तीसरा ऑप्शन दिया जीरो जीरो एच से लेके एफ एफ एच और चौथा ऑप्शन दिया एट जीरो एच से लेके F F H. Question number two का जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर ए हो जाएगा zero zero F two seven F H is right answer हो जाएगा। तो टू जो कह रहा है ऑन चिप रैम में एड्रेसेबल बिट किस बिट की रेंज में होती है, तो जीरो जीरो एच से लेके सेवन एफ एच तक होती है। Question number A, answer number A is right answer, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया गया है। क्या दिया, if we push data into the stack then the stack pointer, यानी कि जब हम जो स्टैक पॉइंटर में डाटा को पुश करते हैं तो स्टैक पॉइंटर में क्या होता है, यानी उसके जो स्टोरेज में क्या फ़र्क पड़ता है। तो पहला ऑप्शन दिया इंक्रीजिंग एवरी पुशअप, यानी हर एक पुश पे उसका स्टोरेज इंक्रीज होता है। दूसरा ऑप्शन दिया डिक्रीजिंग एवरी पुशअप, यानी डिक्रीज होता है। तीसरा ऑप्शन दिया increasing and decreasing every push, यानी हर एक पुश में डिक्रीज तथा इंक्रीज होता है। और चौथा ऑप्शन दिया नन ऑफ the mention, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो स्टैक पॉइंटर डाटा लेने तथा देने के लिए दो टर्म यूज करते हैं, पुश एंड पॉप होता है, एक पॉप होता है एक पुश होता है, ठीक। तो पुश एंड पॉप से क्या किया जाता है, जब पुश किया जाता है तो क्या किया जाता है, उससे डाटा लिया जाता है, यानी डाटा निकाला जाता है। जैसे हमारा ये स्टैक पॉइंटर हो गया, स्टैक पॉइंटर हो गया, ठीक। तो इसमें जब पुश किया जाएगा तो डाटा निकाला जाएगा, जब पॉप किया जाएगा तो डाटा डाला जाएगा। जब डाटा डालने के बाद तो क्या होगा, इसमें जो स्टोरेज होगा वो घटेगा या बढ़ेगा? तो स्टोरेज घटेगा, यानी कि जब पॉप होगा तो स्टोरेज घटेगा और जब पुश होगा तो स्टोरेज बढ़ेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर ए हो जाएगा, इंक्रीज द एवरी पुश, यानी जितने डाटा वो निकलेंगे उतने उसका स्टोरेज इंक्रीज होता चला जाएगा, यानी डाटा उसका जो स्टोरेज है वो बढ़ता जाएगा, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर ए हो जाएगा, ए हो जाएगा इंक्रीज एवरी पुश, ठीक, increase every push is right answer हो जाएगा। I hope clear हो गया पुश एंड पॉप क्या होता है। Push and pop stack pointer का दो टर्म होते हैं जिनको डाटा यूज निकालना तथा डालना होता है। डाटा अगर निकाल रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं पुश, और जब डाटा डाल रहे हैं उसमें तो उसको बोलते हैं पॉप, पुश एंड पॉप, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, question number four. Question number four दिया गया है, are push and pop instruction are a type of call instruction, बिल्कुल भी नहीं, यानी पुश एंड पॉप का निर्देश जो दिया गया उससे कॉल इंस्ट्रक्शन कहा जाता है। जो इसके ऑप्शन दिए गए पहले ऑप्शन देख लेते हैं, yes no none of the mention can not be determined, यानी हम ये कह नहीं सकते कि उसे हम कॉल कहें या फिर कुछ और कहें। तो हम तो कह सकते हैं कि जो पुश एंड पॉप होता है वो कॉल नहीं होता है। पुश एंड पॉप क्या होता है, एक सिंपल डाटा को स्टोर करने तथा डाटा को लेने का एक प्रोसेस होता है। कॉल में क्या होता है कि जब इंस्ट्रक्शन आता है उससे, यानी कि एक जो इमीडिएट इंस्ट्रक्शन आता है या फिर जो जंप एंड कॉल जो होता है वो एक प्रकार से जो इंटरप्ट होता है उसका एक टर्म होता है। और जो पुश एंड पॉप होता है ये डाटा को रेगुलरली एग्जीक्यूट कराने के लिए एक टर्म यूज किए जाते हैं, तो एक कॉल नहीं हो सकता। तो जो क्वेश्चन नंबर फोर है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा नौ, यानी कि जो दिया गया स्टेटमेंट है वो नहीं होगा, मतलब पुश एंड पॉप जो कॉल निर्देश है वो नहीं है, ठीक। तो बी इज राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है, which of the parts act as the sixteen bit address line for transferring data through it, यानी कि इसके माध्यम से डाटा स्थानांतरित करने के लिए कौन सा पोर्ट यानी सिक्सटीन बिट एड्रेस लाइन के रूप में कार्य करता है। तो जो इसके ऑप्शन दिया, पहला ऑप्शन दिया पोर्ट जीरो एंड पोर्ट वन, दूसरा ऑप्शन दिया port one and port zero, तीसरा ऑप्शन दिया port zero and port two, चौथा ऑप्शन दिया port one and port three. तो जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी हो जाएगा, port zero to port two. ये जो हम आज का वीडियो अभी microcontroller and embedded system के eight zero five one pin diagram का वीडियो अपलोड किए हैं उसमें आपको बताएगा पोर्ट वन और port two, port three, port zero क्या क्या है, ठीक। अगर आप वो वीडियो देखें तो ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। I hope आप देखे होंगे, नहीं देखें तो उस वीडियो को भी जरूर देखें, उसमें एट जीरो फाइव वन की जो पिन डायग्राम पिन कॉन्फ़िगरेशन है उसको अच्छे से समझाएगा, चालीस सौ पिन के बारे में आपको बताया जा चुका है। तो जो फाइव नंबर क्वेश्चन इसका राइट आंसर होगा answer number C port zero to port two, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं, question number six. Question number six क्या दिया गया है, which location specify the storage landing of vector address during the interrupt generation.
यानी कि इंटरप्ट जनरेशन के दौरान कौन सा स्थान वेक्टर एड्रेस यानी स्टोरेज लोडिंग को निर्दिष्ट करता है। तो इंटरप्ट के समय कौन करता है? पहला इसका ऑप्शन दिया गया स्टैक पॉइंटर, दूसरा ऑप्शन दिया प्रोग्राम काउंटर, तीसरा ऑप्शन दिया डाटा पॉइंटर और चौथा option none of the above. तो जो सिक्स नंबर क्वेश्चन इसका राइट आंसर जो हमारा होगा आंसर नंबर बी होगा program counter. Program counter is right answer. Program counter क्या होता है जो हम बताए तो पहले इससे भी कि किसी भी प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराने के लिए जो पहला प्रोसेस होता है उसे प्रोग्राम काउंटर से ही गुजरना पड़ता है। तो चाहे इंटरप्ट हो चाहे जो हो, पहले उसको प्रोग्राम काउंटर से ही निकलना पड़ेगा, उसके बाद ही आगे जाके एएलयू या फिर डिकोडिंग इनकोडिंग जितना भी उसका प्रोसेस होगा वो लास्ट में होगा। पहले क्या करेगा, फैच करने का काम प्रोग्राम काउंटर ही करेगा। तो डाटा को फैच करने का काम जो होता है प्रोग्राम काउंटर। इस पर इस प्रकार से जो इसका सिक्स नंबर क्वेश्चन हो उसका राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा प्रोग्राम काउंटर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं question number seven. Question number seven क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया गया है? Which is not the further of sixteen bit microcontroller, यानी कि सोलह बिट microcontroller में कौन सी विशेषता नहीं है, कौन सी विशेषता नहीं है। तो पहला ऑप्शन दिया हाई स्पीड, हाई स्पीड तो है ही, सोलह बिट का microcontroller तो हाई स्पीड तो होगा ही। नंबर दो ऑप्शन दिया आईओ फ्लेक्सिबिलिटी यानी input output flexibility. Number C दिया गया है लिमिटेड कंट्रोल एप्लीकेशन और नंबर डी दिया गया है नन ऑफ the above. तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो दिया गया है इसका जो राइट आंसर होने वाला है आपका सी होगा लिमिटेड कंट्रोल एप्लीकेशन, क्योंकि सोलह बिट microcontroller में स्पीड तो हाई होगी ही होगी, बिल्कुल होगी, और जो आईओ फ्लेक्सिबिलिटी वो भी होगी। नन ऑफ the above इसका कोई आंसर है नहीं, क्योंकि हमारा जो सी नंबर है इस राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, तो लिमिटेड कंट्रोल एप्लीकेशन जो हमारा सेवन नंबर क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा C number is right answer. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हैं question number eight. Question number eight क्या दिया गया है? How many bytes of bits addressable memory is presents in eight zero five one based microcontroller, यानी कि एट जीरो फाइव वन आधारित microcontroller में बिट एड्रेसेबल मेमोरी कितने बाइट की मौजूद होती है? पहला ऑप्शन दिया एट बाइट, दूसरा ऑप्शन थर्टी टू बाइट, तीसरा ऑप्शन सिक्सटीन बाइट और फोर्थ ऑप्शन दिया वन ट्वेंटी एट बाइट। तो जो क्वेश्चन नंबर एट इसका राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी हो जाएगा सिक्सटीन बाइट। लगभग सभी को इसका आंसर पता होगा, sixteen byte is right answer, answer number C is right answer. किस क्वेश्चन का? क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर हो जाएगा answer number C is right answer, sixteen byte होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं question number nine. Question number nine क्या दिया गया है? क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है which device are specify being use used for converting serial to parallel and from parallel to serial respectively, यानी कि सीरियल को, को समांतर तथा समांतर को सीरियल बदलने के विशेष रूप से किन उपकरणों का उपयोग किया जाता है। तो इसका पहला ऑप्शन दिया टाइमर को, दूसरा ऑप्शन दिया काउंटर को, तीसरा ऑप्शन दिया गया रजिस्टर को, चौथा ऑप्शन दिया है सीरियल कम्युनिकेशन को। तो जो क्वेश्चन नंबर नाइन है इसका जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर सी होगा रजिस्टर को। रजिस्टर ही जो होता है सीरियल डाटा को पैरेलल तथा पैरेलल डाटा को सीरियल में कन्वर्ट करने का काम करता है, क्योंकि रजिस्टर ही डाटा को तो स्टोर करते हैं। तो जिस प्रकार से जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी हो जाएगा सी सी रजिस्टर्स। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं question number ten. Question question number ten हमारा दिया गया है Which pin of the external hardware is set to hexbyte into, यानी कि इंटरप्ट जीरो इंटरप्ट, यानी कि क्या दिया गया है, हार्डवेयर, बाहरी हार्डवेयर के किन पिन द्वारा इंटरप्ट जीरो हमारे जो microcontroller होता है उसमें आता है। तो आप microcontroller 8051 का पिन डायग्राम पढ़ाए हैं या पिन डायग्राम का जो वीडियो अपलोड किए हैं, प्लीज़ आप लोग उससे उसे ज़रूर देखें, क्योंकि उससे काफ़ी सारे क्वेश्चन जनरेट होते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट उसमें डिस्कस किए गए हैं। तो जो 10 नंबर क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर, यानी 12 नंबर पिन जो होती है क्या होती है, इंटरप्ट जीरो होती है। ये पिन लो एक्टिव पिन होती है, यानी कि जब जीरो आता है तो ये एक्टिवेट होती है। ये एक इंटरप्ट पिन होती है, किस नंबर पिन पे आती है, 12 नंबर पिन पे आती है। 12 नंबर पिन किस पोर्ट में आता है ये लोग आप कमेंट बॉक्स में बताएं, किस पोर्ट के अंतर्गत 12 नंबर पिन आती है हमारी, ठीक। कमेंट बॉक्स कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा, क्योंकि अगर आप वो वीडियो देखें तो आपको जरूर समझ में आएगा कि 12 नंबर पिन किस पोर्ट के अंदर 0, 1, 2 या 3 पोर्ट के अंतर्गत आता है। तो आप बताइएगा कि जो हमारा 12 नंबर पिन है वो किस पोर्ट के अंतर्गत आती है। और 10 नंबर का जो राइट क्वेश्चन हो जाएगा हमारा आंसर नंबर सी हो जाएगा, पिन नंबर 12 इज राइट आंसर। जो हमारा इंटरप्ट जीरो पिन होती है वो कौन सी होती है, पिन नंबर 12 होती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, question number 11। Question number 11 क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 11 दिया गया है, which device are specify being used from converting serial to parallel and parallel to serial respectively. तो इसका क्वेश्चन रिपीट होगा, क्वेश्चन नंबर 9 से आया था कि 8 था ये क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा answer number register, answer number C हो जाएगा इसका रजिस्टर इज राइट आंसर, यानी 11 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आंसर नंबर सी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 क्या दिया गया है, if timer 0 is to be used as a counter then at what particular pin clock pulse need to the to be applied, यानी कि यदि टाइमर जीरो को काउंटर के रूप में उपयोग किया जाना है तो किस विशेष पिन क्लॉक पल्स को लगाने की आवश्यकता होगी। इसके ऑप्शन जो दिए, पहला ऑप्शन दिया गया है पी थ्री, पी थ्री का मतलब क्या हो जाएगा, पोर्ट थ्री, पोर्ट थ्री, उसके बाद पॉइंट थ्री दिया, पोर्ट थ्री का पिन नंबर थ्री हो जाएगा, ठीक। तो इसके पहला ऑप्शन दिया क्या दिया गया है, पोर्ट थ्री यानी पी थ्री पॉइंट थ्री, फिर दूसरा ऑप्शन दिया है पी थ्री पॉइंट फोर, तीसरा ऑप्शन पी थ्री पॉइंट फाइव और चौथा ऑप्शन दिया गया है पी थ्री पॉइंट सिक्स। जो क्वेश्चन नंबर इलेवन इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा, पी थ्री पॉइंट फोर हो जाएगा। यानी कि जो हमें अगर टाइमर काउंटर को जीरो की तरह उपयोग करना है तो P three point four, P three point four यानी कि बी नंबर ऑप्शन जो इसका है उससे पी थ्री पॉइंट फोर पे हमें क्लॉक पल्स देनी पड़ेगी। यानी कि सीधे शब्दों में कहें तो हमारा कहने का मतलब ये है कि टाइमर जीरो को हम एक काउंटर की तरह यूज़ करें, टाइमर जीरो को हम काउंटर की तरह यूज़ करें तो पी थ्री पिन होगी उसे हमें क्लॉक पल्स देना पड़ेगा, ठीक। तो बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा answer number B is right answer, ठीक, answer number B is right answer. Next question के बढ़ते हैं question number thirteen. Question number thirteen क्या दिया गया है, what is the maximum delay that can be generated with the crystal frequency of twenty two megahertz, यानी कि बाईस मेगा हर्ट्ज की क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति को उत्पन्न होने में अधिकतम देरी लगती है, अधिकतम समय कितना लगता है? तो पहला ऑप्शन दिया गया है दो हज़ार नौ सौ अठहत्तर पॉइंट नाइन सेकेंड, दूसरा ऑप्शन दिया zero point zero one one second milli second, तीसरा ऑप्शन दिया है ग्यारह पॉइंट सिक्स थ्री सेकेंड और चौथा ऑप्शन दिया है two point nine seven second. तो जो क्वेश्चन नंबर तेरह है इसका जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर डी हो जाएगा right answer two point nine seven second milli second. जो eight zero five one microcontroller होता है उसमें जो पिन नंबर अट्ठारह एंड उन्नीस होती है वो क्या करती है, इंटरनल ऑसिलेटर यानी इंटरनल फ्रीक्वेंसी वो प्रोड्यूस करती है। तो कितने समय में वो बाईस मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर देती है जितनी उसकी आवश्यकता होती है। तो उसका जो राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी हो जाएगा two point nine seven milli second. क्या हो जाएगा, two point nine seven milli second, answer number D is right answer. कौन सी पिन होती है, पिन नंबर अट्ठारह होती है और पिन नंबर उन्नीस होती है, ठीक। पिन नंबर अट्ठारह और उन्नीस जो होती है वो ऑसिलेटर का काम करती है, यानी फ्रीक्वेंसी जनरेशन का काम करती है। कौन सी frequency generation, klystron frequency generation. उसमें कितने माइक कितने माइक पिकोफैरेड के कैपेसिटर लगे होते हैं, तीस पिकोफैरेड के दो दो कैपेसिटर अट्ठारह उन्नीस पिन नंबर में लगे होते हैं, जो कि फ्रीक्वेंसी उत्पन्न करने के लिए सहायक होते हैं, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर होगा हमारा नंबर डी होगा two point nine seven milli second में वो फ्रीक्वेंसी, कितनी फ्रीक्वेंसी, बाईस मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर देते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से राइट आंसर हो जाएगा answer number D. Next question को बढ़ते हैं, question number fourteen. Question number fourteen क्या दिया गया है, which interaction have to effect on the flag of P S W, यानी पी एस डब्ल्यू में फ्लैग, यहाँ झंडा नहीं होगा, फ्लैग दूसरा चीज टर्म यहाँ पे यूज किया जाता है, फ्लैग को फ्लैग ही समझिए, इसका हिंदी क्या होता है हमें भी नहीं पता है। फ्लैग पर किन निर्देशों का प्रभाव नहीं पड़ता है, पहला ऑप्शन दिया है ए एन एल, दूसरा ऑप्शन दिया ओ आर एल, तीसरा ऑप्शन दिया एक्स आर एल और चौथा ऑप्शन दिया ऑल ऑफ द मेंशन्ड. तो क्वेश्चन नंबर चौदह है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा आंसर नंबर डी हो जाएगा ऑल ऑफ द मेंशन. यानी कि जो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा है उसका जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर डी होगा all of the above. Means जो हमारा पी एस डब्ल्यू होता है, पी एस डब्ल्यू में किसका असर नहीं पड़ता, तो जो इसमें ऑप्शन दिए गए A R L, O R L, X R L, इन सभी का असर इसमें पड़ता है। तो इससे क्या हो जाएगा, आंसर नंबर डी हमारा हो जाएगा राइट आंसर, यानी ऑल ऑफ द एबव यानी ऑल ऑफ द मेंशन जो ऑप्शन दिए गए हैं सारे इसमें इफेक्ट डालते हैं कि इसमें पी एस डब्ल्यू फ्लैग में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं, question number fifteen. Question number fifteen क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया है when we add two numbers the destination address must always be, यानी कि जब हम दो नंबर को जोड़ते हैं तो गंतव्य पता होना चाहिए। गंतव्य पता क्या है, यानी कि लास्ट पता उसको कहाँ जाना चाहिए। तो इसके जो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन दिया सम सम इमीडिएट डाटा, दूसरा ऑप्शन दिया एनी रजिस्टर, तीसरा ऑप्शन दिया एक्यूमुलेटर, चौथा ऑप्शन दिया मेमोरी। तो जो बी ऑप्शन दिया एनी रजिस्टर, तो एनी रजिस्टर में तो लास्ट में जाता ही नहीं, क्योंकि शुरुआत में जो डाटा स्टोर किया जाता है या फिर जो एग्जीक्यूट करने के डाटा होता है वो किसी रजिस्टर में आप जो चाहें वो रख सकते हैं। लेकिन जो फाइनल रजिस्टर यानी कि जो दिया है डेस्टिनेशन एड्रेस, डेस्टिनेशन एड्रेस क्या होना चाहिए उसका, तो उसका डेस्टिनेशन एड्रेस होना चाहिए अक्यूमुलेटर, यानी कि जो फाइनल उसका इक्विवेलेंट आएगा, यानी कि जो हमारा जो भी प्रोग्राम कराना यानी ऐड करना मल्टीप्लाई करना जो भी होगा, तो फाइनल जो उसका रिजल्ट आता है वो किसमें स्टोर होता है, एक्यूमुलेटर में स्टोर होता है, जिसे हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर होगा आंसर नंबर सी हो जाएगा एक्यूमुलेटर। ठीक, क्या हो जाएगा, एक्यूमुलेटर। फाइनल रिजल्ट किसमें स्टोर होता है, एक्यूमुलेटर में होता है। I hope fifteen number question आपका क्लियर होगा। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन रहा हमारे इस सेशन का। आशा करते हैं आज के फिफ्टीन के फिफ्टीन क्वेश्चन आपके क्लियर होंगे। अगर आपको कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब तथा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और हाँ, अगर आपको इस कंटेंट की आवश्यकता है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ पे जो जितने क्वेश्चन इसमें करवाए गए हैं इनका सारा पीडीएफ आपको वहाँ पे अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।